अगर आपको Bollywood की अंदादुन टाइप की मुविस पसन है, तो ये मुवी भी आपको पसन आएगी अंदादुन एक नए से कैटिगरी में थी, जो थी Dark Crime Thriller इस टाइप की मुविस में कैरेक्टर्स बहुत ही डार्क होते हैं जब इनके साथ कुछ गलत होता है, तो आप justify कर ले दे कि ऐसा होना ही चाहिए था आज के हमारी Korean मुवी, Beast That Link to the Straw और इसका और एक नाम है, जो है Beast Clawing at the Straws ये 2020 की Crime Thriller Mystery मुवी है, डारेक्शन और राइटिंग अंदादुन की तरह ही लगती है और अगर आपको पसन आए होगी, तो ये भी ज़रूर पसन आएगी मुवी के लास्ट में एक अच्छा सा मैसेज भी है, तो वो भी हम देखेंगे तो चलिए, शुरू करते हैं, मुवी स्टार्ट होती है, और हमारा एक कैरेक्टर जिसका नाम होता है जंग, ये हमें दिखता है ये एक लॉकर के शॉप में काम करता है, अब देर हो चुकी है और ये शॉप अब बन करने वाला है तब उसे दिखता है, कि एक आदमी उसका बैग लेने के लिए आया ही नहीं ये जब इस बैग को उपन करता है, तो यहाँ बहुत सारे पैसे होते है यहाँ काम करने वाला और एक लड़का होता है, जिससे वो बहाना कहेकर ये बैग स्टोरेज में रखतेता है सही से चुपा कर अपने घर आजाता है, इसके घर पर इसकी मदर और वाइफ होती है इसकी बेटी हायर एजुकेशन के लिए एक अच्छे सी उनिवसिटी में चली गई होती है जब एक घर आता है तो देखता है कि वाइफ इसके मदर की टौइलेट साफ कर रही होती है इसके मदर बहुती स्टिक टाइब का कैक्टर है, ये बहुती बुड़ी है पर अभी भी इसे सब को समझ में आता है उसके इशारे पर सब को नचाती है, जब जंग घर पर आता है तो जंग को कहती है, तुम्हें वो जौब छोड़ देना चाहिए इनके पहले दुकान हुआ करती थी पर दुकान पर अब कोई भी नजर नहीं रखता मदर खेती है कि फादर ने कितने एफर्स लिये थे, सब कस्टमर्स पाने के लिए, अब तुम्हें दुकान चलानी चाहिए जब यंग वाइफ के पास रता है, तो वाइफ खेती है कि हमारी बेटी अब एक साला का गैप लेने वाली है उसके एजुकेशन की फीच उसके पास नहीं है और ये भी इसे प्रोवाइड नहीं कर सकते इसलिए एक साला वो काम करेगी और इसके बाद फिर से एजुकेशन करेगी यंग की वाइफ भी महनत यूती है, ये भी एरबोर्ट पर साफ सपाई का का काम करती है इसके बाद हमारा और एंग में क्यारेक्टर इंट्रोड्यूस होता है जिसका नाम होता है तेयंग तेयंग एरबोर्ट पर काम करता है, वहाँ पर उसका काम लोगों के पासपोर्ट अप्रू करना होता है रात में एक ग्याएंग के पास तेयंग आता है इससे बहुत सारे पैसे लिये थे और वो पे नहीं कर पा रहा जो सब पैसे इसने लिये थे तो उसकी गल्फरेंड इसे चुरा कर ले गई है इसके गल्फरेंड का नाम यूनी होता है यहाँ एक बड़ा खतरना गुंड़ा होता है और उसका राइट हैंड भी उसके साथ बेठा हुआ होता है यह गुंड़ा तेयंग को कहता है कि तुम्हें जल से जल मुझे पे करना है अगर तुम पे नहीं करोगे तो मेरे आदमी को human intestine खाना बहुत पसन है अपने बॉस को समझाने की कोशिश करता है कि यूनी उसे भी दगा देकर भाग गई है पर उसका बॉस समझने वाला नहीं उसे जल से जल उसके पैसे चाहिए मुवी में बहुत सारे कैरेक्टर है पर आप ज़रा confused मत हुए है इनकी जो stories है यह perfect sense करती है और आपको सब समझ में आ जाएगा इसके बाद हमारा और एक कैरेक्टर जिसका नाम अता है मीरान यह introduce होता है यह एक बार में prostitution का काम करती है इस बार में एक दिन जीनते आता है इसे कोई भी लड़की पसंद नहीं आ रही होती मीरान जब इसके पास जाती है तो इसे वो पसंद कर लेता है जीनते एक्चुल में चायना से आयो होता है मीरान फिर काम करकर घर आती है थोड़ी देर में उसका हस्बन आता है उसके पास जब आता है तो इसे वो डर जाती है क्यूंकि हर रात यह इसे बहुत मारता है एक्चुल में मिरान और उसके हस्बंड ने एक लोन लिया था फरजी स्कीम्स के चक्कर में आकर यह सब पैसे उन्होंने इन स्कीम्स पर लगा दिये इसके बाद इसका पती मिरान को ही ब्लेम करता है इसके बाद हमें फिर से तेयंग दिखता है तेयंग वही है जो एरपोर्ट पर काम करता है तेयंग को उसके एक फ्रेंड का कॉल आया हुआ होता है और वो इस कंट्री में आने वाला है तेयंग अपने कजन से मिलने के लिए आया हुआ होता है इसका कजन भी एक बार में काम करता है इसके कजन को पता चल जाता है कि तेयंग को अप कुछ काम होगा इसी वज़े से ये आया हुआ है एक खाना में पता खते हैं इधर-उदर की बात ही करते हैं फिर तेयंग असली बात करने के लिए स्टार्ट कर देता है गसीटो कोई भी इलीगल चीज नहीं करना जाता पर बहले इनने बहुत सारी चीज़े की है तो इस बार भी तेयंग इसे मना ही लेता है नेकसिन में जंग अपने जॉब पर तीन मिनिट के लिए लेट हो जाता है इसका बोस बहुत इखटिया है और इसे बहुत डाटता है जं जिता है कि कोई भी नहीं आया अब जंग को जड़ा अच्छा लगने लग जाता है नेकसिन में हम देखते है कि मिरान और जीन थे दोनाई दूसरे के साथ इंटिमेंट हो चुके है जीन दे को मिरान पसंद आने लग गई है उसे कहता है क्या तुम्हें वो जॉब करने कोई मिरान जब उठती है तब उसके पीट पर बहुत सारे मार खाने के मार्स होते हैं जनते उसे पूछता है कि तुम्हेरे हस्बन ने ये किया है तुम्हें उसे छोड़ देना चाहिए मिरान केती को इस रिलेशन sut गे में जिनते बोलता है कि मेरे मढर को भी मेरे फादर मारते मेरी मदर भी मार खाती थी, मैं उन्हें प्रोटेक करने की कोशिश करता था पर वो मुझे रोक लेती थी, आदत एक बुरी चीज है, क्या तुम भी इसी तरीके से मार खाने की आदत बनाना चाहती हो, इसके बाद ये सिन यही खतम हो जाता है, नेक सिन में हम देखते हैं कि ज अपने मदर से बात करता है, और उसकी मदर सुनने वालों में से नहीं होती, नेक सिन में हम देखते हैं कि तेंग अपने फ्रेंड को लेने के लिए एरपोर्ट पर आया हुआ है, वो बहुत वेट करता है और उसका फ्रेंड आता ही नहीं, तोड़ी देर में वहाँ उसके ग रेकोर्ड्स होते हैं, जबरदस्ती ये डिरिक्टू तेंग को खाना खाने के लिए लेकर आता है, तेंग को उसके फ्रेंड की फोटो दिखाता है, और तेंग भी आप मान लेता है कि उससे पहचानता है, ये डिरेक्टू कहता है कि मैंने उसके सब कॉल रेकोर्ड्स विग कोई भी रेकॉर्ड नहीं है इसके बाद डिरेक्टिव कॉल आ जाता है और वहाँ से चला जाता है बहुत ही एक्सपेंसियो जगा तेयंग को उसने लाय हुआ होता है और तेयंग को इस सब बिल पे करना पड़ता है हमें फिर से जंग दिखता है वाइफ ऑस्पिटल में इसी इसके बारे में अब वो जीनते से बात करती है जीनते से मिलकर वो अपने हस्पन को मारने का प्लान बनाती है मिरान कहती है कि रात में मेरा हस्पन बहुती ड्रिंक करता है और दो-तिन बजे पार से बहार आता है जब मिरान का हस्पन बहार आएगा तब जीनते उसे गाड़ जीनते कहता है कि वहाँ एक कॉम्पिलिकेशन हो गया था उसके बॉड़ी में वही नहीं रख सकता था वो जाकर मौंटन पर ये बॉड़ी गाडने वाला है मेरा नाप डिस्टब हो जाती है उसका हस्बन अगर गायव हो गया तब उसे पैसे नहीं मिलेंगे अगर मिले भी तो पास साल बाद मिलेंगे वो इतना सारा वेट नहीं कर सकती अब वो निराश होकर बेटी हुए होती है तो थोड़ी देर में उसका हस्बन आ जाता है जीनते ने किसी और ही आदमी को मार दिया था अब नेक सिन में हमें तेयंग दिखता है तेयंग के कजन के पास गैंगस्टर आया हुआ होता है तेयंग अपने फ्रेंड को एटने वाला था सब पैसे उसे लेने वाला था यह सब गैंगस्टर को पता चल चुका है तेयंग से भी यह सब प्लान बुलवा लेता है अब इसे भी इन पैसों में से कट चाहिए गैंक्स्टर जाने के बाद तेयंग का कजन बहुत ही वरी करने लग जाता है तेयंग कहता है वरी मत करो जो भी सब चीजे होती है इसके पीजे कुछ रीजन होता है तेयंग फिर उसे एक स्टोरी सुनाता है वो कहता है कि तुम्हें पता है क्यों मैं इस cigarette पीता हूँ इस cigarette का नाम Lucky Strike होता है कहता है कि मेरे friend के साथ एक long trip के लिए मैं जा रहा था हम road पर petrol भरने के लिए रूखे थे मुझे cigarette बाय करने थी मैं cigarette बाय करने के लिए गया और एक बड़ी सी ट्रक आई और मेरे गाड़ी को उसने ठोक दिया अगर मुझे cigarette पीने की आदत नहीं होती तो मैं अभी जिन्दा नहीं होता तेंग अपनी बुरी चीजों का भी इसी तरी की से justification करता है इस story को आप याद रखे मुवी के last में आपको काम आएगी मिरान फिर से जिन्दे से मिलती है वो कहती है उनका plan अब unsuccessful हो चुका है उसे फिर से job करना पड़ेगा वो जिन्दे को कह रही होती है कि वो चायना चला जाए वो वहाँ safe रहेगा जिन्दे ने उस आदमी को मारा तो murder करने के बाद उसे बहुत ही पुरा लग रहा है Nixon में हमें यंग दिखता है यंग का job चला गया है तो पेशो का क्या ये उसे सवाल आता है वो जल्दी से उसके job के यहाँ आ जाता है और पेशो की back लेकर बाहर निकलता है ये लेकर जब यहाँ से जा रहा होता है तो वहाँ police detectives आ जाते है जो आदमी पैसे रख कर गया था उसकी जाचो कर रहे है यंग उसे नहीं जानता ये कहे कर वहाँ से जा रहा होता है तब वहाँ उसका boss भी आ जाता है जब boss इसकी back देखता है तो पुछता है कि इसमें क्या है यंग कहता है कि मेरा सब सामान है बुक्स वेगरा मैं यहाँ से लेकर जा रहा हूँ boss कहता है कि मुझे देखना है यहाँ पर police भी होते है जो जा रहे होते है police जब तक वहाँ से चले नहीं जाते तब तक यंग अपने बॉस से बात करता रहता है उसे टालता रहता है जब पुलिस या से चले जाते है तो जंग अपने बॉस को कहता है यह देखो मैं पहले तुम्हारे लिए काम करता था तुम मुझे तंग करते थे पर फिर भी ये में सब सहन कर लेता था तेयंकी गर्फरेंड जो उसके सब पैसे लेकर भाग गई थी ये वही है ये आदमी यूनी इसे डिस्रिस्पेक्ट्फुल होता है तो उसे स्लाप करकर वहाँ से चली जाती है मिरान को भी अपने पास सो बिटाती है मिरान की इंजुरिस देखकर समझ आती है कि उसका हजबन उसे मारता होगा मिरान को कहती है अगर तुम्हें कोई भी तरीक एका प्रॉलम आया तो मैं तुम्हारे लिए हूँ तुम जादा वरी मत करना अब हम देखते हैं कि जिन्दे को मिरान को कॉल आता है आदमी को मारने के बाद जिन्दे बहुत ही डिस्टरब हो चुका है इसे आदमी को तुमने गाड़ा है उसकी जाकर हम शान्दी करकर आते हैं तुम्हें जरा अच्छ लागेगा ये फिर माउंटन में पहुचते हैं और वहाँ सब को जो सेरे में निविकरा करते हैं जिन्दे को अभी भी सब गलत लग रहा होता है ये फिर से मिरान से कहता है या व तो उसके हस्बन का जो इंशॉरंस था इसके बारे में जो सब सिच्वेशन होई थी इन सब के बारे में पता देती है यूनी कहती है तो डरने के कोई भी जरूत नहीं है मैं सब कुछ ठीक कर दूंगी कार को वगरा वो स्क्रैप कर देती है इसके बाद उसे एक स्विमिंग होता है ये बाहर निकलता है इसी प्रिंसिपल से चलती है मीरान को बता रही होती है कि उसके हस्बन को उसे मार देना चाहिए इसके लिए यूनी उसे हेल्फ करने वाली है उसे एक पॉईजन देती है जिससे मीरान का पदी स्लोली स्लोली मर जाएगा ये उसे सब कुछ बता उसे आदे पैसे भी वो दे रहे हुती है पर यूनी कहती है कि मैं पैसो के लिए मैंने इस सब नहीं किया वो मिरान को एक नई कंट्री में जाकर नई लाइफ स्टार्ट करने में हेल्प करने वाली हुती है यून ही मिरान को गेती है कि अब नई लाइफ तुम स्टार्ट करो जिस आदमी को जिनते ने मारा था वो एक रेपीस था उसके साथ यह होना ही चाहिए था जब यह दोने सेलिबरेट करते है तो मिरान के इस शैंपियन में उसने बेहोशी की दवा मिला दी होती है रात में मिरान जब उठती है तब यह टेबल पर होती है और यूनी अब इसे मार देने वाली होती है यूनी मिरान के तुकड़े तुकड़े करकर नदी में फेक देती है सब पैसे अब वो ले ली थी है यून ही अमिर होती है पर फिर भी इसे स्कैम करना अच्छा लगता है वो अब सब कुछ सेल करकर सब पैसे लेकर एक नगी कंट्री में जाना जाती है तेयंग जब घर पर आता है तो वहाँ यूनी अल्रेडी आई हुई होती है वो कहता है तुम्हारा काम है इसलिए तुम आई हो तुम मेरे नहीं आई यूने से समझाती है कि ऐसा कुछ भी नहीं है वो सच्विश में उससे प्यार करती है यहाँ डोर पर नौक आती है और डिरिक्टू भा होता है तेयंग इसे देखकर डर जाता है यह डिरिक्टू जबरदस्ती अंदर आ जाता है यह जब यूने को देखता है तब इस पर लाइन मारने लग जाता है यह सब अब डिनर कर रहे होते है यह डिरिक्टू अब देखकर को कहता है कि तुम्हारा फ्रेंट पकड़ा जा चुका है अज रिवर में मुझे एक बोड़ी मिली थी तो मुझे लगा कि तुम्हारे फ्रेंट की ही होगी बर एक लड़गी की थी यह लड़गी मिरान की होती है जिस तरह से यूने ने उसके बोड़ी पर शार का टैटू बनवाय हुआ था उसी तरह से मिरान ने भी बनवा लिया था यह टैटू उस बोड़ी पर था यह डिरिक्ट्व तेयंग को कहता है तेयंग को पता जल जाता है कि मिरान को यूनी ने ही मारा है डिनर करते वक इनकी बियर खतम हो जाती है तेयंग कहता है कि जल्दी से जाकर में ये लेकर आता हूँ फ्रण में जाकर वो अपने कजन को ऑल करता है वो कहता है कि यूनी वह आपस आ चुकी है वो अलग कंट्रे में जा रही है तो इसके पास बहुत सारे पैसे होंगे यूनी इसे पैसे लेने के लिए यू अपने कजन से help मांग रहा होता है एक कजन भी help करने के लिए ready हो जाता है जब देयंग घर पर वापस आता है तो हमें दिखता है डरेक्टु को यूनि ने मार डाला है डरेक्ट्टु यूनही पर line मार रहा था तो एक सेकर में उसने उसे मार डाला मुवी में आगे हमें पता चलता है कि जो डिरेक्टिव था ये डिरेक्टिव था ही नहीं एक गुंडा था जो ढूंग कर रहा था कि वो डिरेक्टिव है ये भी पैसों के पीछे ही था यूनी देयंग को उसे हेल्प करने के लिए कहती है बॉडी का सब कुछ ठिकाना वे गराव लगाते है जब यूनी साफ सबाई करती है तब देयंग एक पैन लेता है और यूनी की सर पर मार कर उसे बहुश कर देता है नीचे पार्किंग में जाता है और इसके गाड़ी में पैसे उसे मिल जाते है जब यूनी उठती है तब देयंग ने जिस गैंस्टर से पैसे लिये थे वो गैंस्टर यहाँ आ चुका है देयंग वहाँ से भाग गया है और यूनी को उसने फ्रेम कर दिया है यूनी देयंग को कौन लगाती है पर देयंग कहता है यह तुमारे सा एफ्प में वहां से जाने माला होता है, तब इसके start को सिगरेट लेने के लिए जब वह बाहर आता है, तो गैंग्स्टर उसे लेता है, इसके गैंग्स्टर पीचे पीचे भागता है, यह लोड पर आ जाता है, और एक गाड़ी की नीचे आकर वो मर जाता है, जैसा मूवी में हमने देखा है कि टेयंग बिलीव करता था कि सिगरेट की वज़े से उसे लाइफ मिली है पर उसी सिगरेट नहीं इसकी लाइफ ले ली ये मूवी सुपास्टिशन्स पर एक अच्छा सा कॉमेंट करती है नेकसिन में हमें जंग दिखाये गया है और अपने वाइब से वो बात कर रहा है अपने वाइब को कहता है कि अब तुम्हें काम करने कोई भी जरूरत नहीं है इसके वाइब उस वर बिलीव नहीं करती और काम पर चली जाती है जंग को फिर उसके बॉस का कॉल आता है उसका बॉस उसे कहता है तुम्हारी सैलरी लिये बीना ही तुम चले गए बहुत सारे लोग सैलरी के लिए बाद में परिशान करते है इसे वज़े से उसका बॉस उसे बुला लेता है ज़ब ज़ब उसके बॉस के पास पोचता है तब हमें दिखता है कि वहाँ गैंग्स्टर और यूनी है यह दोनों पैसो को ढूण रहे है इनोंने फिगर आउट कर लिया है कि यह पैसे ज़ब के पास ही है ज़ब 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 को बैक के बारे में पूछते है तो ज़ब कहता है कि वह बैक मेरी वाइफ ने मुझे दी थी ज़ब वहाँ अनकमफरटेबल हो जाता है और वहाँ से निकल जाता है गर आने के बाद, तब पैसे वो चेक करने लग जाता है, तो भी गैंग्स्टर और यूनी वहाँ पोच जाते हैं यूनी और गैंग्स्टर ऐसा डोंग करें होते हैं, कि पुलिस डिरिक्ट्यूज हैं सब पैसे हो ले लेते हैं तब जंग की मदर वहा थी है जंग उन्हें इंटर्टूज कराता है पर मदर कहती है, यह ळिरिड़ मस्तोडी नहीं है, इनके हाथ पर डाटूज रग रहा है, इस तरह के डाटूज अलाउट नहीं है, युनी मदर को मारने लग जाती है, और बेहोश कर देती है यू गैंस्टर भी जंग को बेहोश कर दे यूणी एरिपोर्ट पर आती है और ये सब पेसे वो लॉकर में रख देती है ये गैंस्टर का राइट हैंड यूणी को स्पॉर्ट कर लेता है ये जाता है और बेरहमी से इसका मर्डर कर देता है यूणी समझती थी कि वो एक शार्क है सबको मार कर बच कर रोहा से निकल सकती है पर अब उसका ही शिकार हो चुका है फिर से हम अपने आपको क्या समझते है और क्या होता है इस पर और एक कॉमेंट ही मुवी करती है इसके बाद हम देखते है घर जब जल रहा था तो जंग फिर से होश में आ गया था अपनी मदर को लेकर वो बाहर आ जाता है उसका घर भी जल गया है और पैसे भी चले गया है वो रोने लग जाता है उसकी मदर फिर उसे कहती है कि रो मत तुम अभी भी जिन्दा हो यही इंपोर्टन्ट है अगर मूवी में देखे तो बहुत सारे कारेक्टर्स मर चुके है यह उसे समझाती है कि तुम्हारे फादर जब वार से वापस आये थे तब हमारे पास कुछ भी नहीं था और तुम्हारे फादर मेहनत ही थे उन्हेंने शौप खड़ी कि और इसके बाद अच्छे से बिजनेश चलाया जब तक तुम्हारे पास हाथ पेर है और तुम्हारे पास कर सकते हो तब तक कोई भी तुम्हें प्रॉलम ने आएगी जिन्दगी में लालच एक पुरी चीज है जिन्दगी में लालच एक बुरी चीज है और यह हमेशा डूबा करी जाती है मुवी में सब लोगों ने लालच किया है और उन्हें मरना बडा है सब ने लाइफ में शॉटकेट लेने का ट्राइक किया और सब लोग फस गये मुवी में सबसे helpless character मीरान का ही था उसका पती उसे मारता था पर revenge लेनी के लिए उसने अपने पती को भी मार डाला जिन्ते पुलिस को कुछ भी बताया ना इसलिए उसने जिन्ते को भी मार डाला वो मीरान का नाम नहीं लेने वाला था पर फिर भी वो cruel बन चुकी थी जिस तरीके से उसका husband cruel था वही वो बन चुकी थी इसे वज़े से उसे भी price pay करनी पड़ी अब मुवी के last में हम देखते है कि जंग की wife एरपोर्ट पर काम कर रही है वहापर जो वो साफ सपाय कर रही होती है तो locker खुल जाता है अंजर जब वो देखती है तो यूनी ने जो सब पेसे छुपाये थे यह सब उसे मिल जाते है यह लेकर तुरंट वहाँ से जा रही है यह हमें दिखता है यही इस movie की थोड़ी से अटपटी थोड़ी से happy ending हो जाती है आज की वीडियो हम यही कतम करते है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लिए इस वीडियो को like कर दीजेगा बहुत सारी इस तरह की movies लेकर आते रहे तो तो प्लिए इस चानल को subscribe कर दीजे और bell notification आइकन दबाना भी मत भूलिए हम फिर से मिलेंगे और ही नहीं movie के साथ तब तके लिए thank you और हम अपने आपका ख्याल रखें